साइकल की सवारी अरे वा चुटकी, क्या ये तुम्हारी नई साइकल है? नई, ये मेरी पुरानी साइकल है दादा जी, क्या आप इसे ठीक करने में मदद कर सकती है? अभी तो ये चल भी नहीं रही है चुटकी, तम चिंता मत करो दादा जी से ऐसे ठीक कर देंगे कि ये सिरब चलेगी नहीं दाड़ेगी चुटकी मैं ज़रा अपना औजार वाला बक्सा निकालता हूँ लो ये ठीक हो गई अब बस इस पर सुन्द से रंग करने है मट्रू तुम अपने जोले में ढूंडो न क्या मट्रू के जोले में रंग कहां से आएंगे देखती हूँ मेरे जोले में है एक गोतल एक पेंसिल एक लड़ो का डबा लड़ो लाला वो तो मुझे देदो और हाँ रंग अरे वा मट्रू तुम्हारा जोला कमाल है बताओ चुटकी कौन सा रंग चाती हो अपनी साइकल पे मुझे लगता है तुम्हें इसमें पीला या फेर शायद लाल रंग करवाना चाहिए नई नीला रुको तुम दोनों चुटकी का जो मन हो वो ही रंग से साइकल को रंगेंगे हाँ चुटकी तुम्हारी मर्जी पीला रंग करवाओ या लाल बताओ चुटकी अपनी पसंद का रंग दादा जी क्या आप इंद्रदनुष्टे से साथ रंग कर सकते हैं कोशिश कर सकता हूँ एक बार तुम्हारी साइकल ठीक हो जाए फिर हम सब साइकल पर घूमने जाएंगे बच्चों तुम्हारी बाते सुनकर मुझे भी अपना बच्पन यादा गया क्या सच में आप भी साइकल चलाते थे हाँ बच्चों और तुम्हें पता है सड़क पर पैदल या फिर साइकल चलाते वक्त कुछ सावधानी भी रखनी पड़ती है कैसी सावधानी दादा जी? अच्छा बताओ क्या तुम्हें साइकल घर से दूर चलानी चाहिए या घर के आसपास? नहीं दादा जी दूर जाने से खत्रा हो सकता है और ट्राफिक वाली सड़क पर तो बेखल नहीं और किसी बड़े के साथ ही घर से बाहर और सड़क पर जाएं बहुत अच्छा बत्चों और और किन बातों का ध्यान रखोगे सड़क पर साइकल चलाते हुए? सड़क पर हमेशा बाई तरफ चलना चाहिए और सड़क पार करते हुए पहले बाई, फिर डाई, और फिर बाई देखकर ही सड़क पार करनी चाहिए साइकल चलाते हुए या सड़क पर चलते हुए ना तो हमें बात करनी चाहिए और ना अपने खयालों में खोना चाहिए और ना मुबाइल या रेडियो पर गाने सुनने या देखने चाहिए ताकि हम चौकनने रहें और आसपास क्या हो रहा है उसे समझ सके बिल्कुल सही, हमें हमेशा साफधानी के साथ साइकल चलानी चाहिए दादाजी, आपको पता है, एक दिन मैंने देखा कि एक अंकल इटनी टेज बाइक चला रहे थे कि दूसरे अंकल जो वहाँ से जा रहे थे, उनको चोट लगने वाली थी हाँ चुटकी, तुमने बहुत जरूरी बात कही हाँ, जैसे कहते हैं न, साफधानी हटी, दर घट न घटी मट्रू, लेकिन उससे अच्छा तो ये होगा, कि अगर हम ये कहें, साफधान रहे, सुरक्षित रहे लो चुटकी, तुम्हारी साइकल तयार है वाँ कितनी सुनने लग रहे है ये दादजी, धन्यवाद सडक पार के है ये नियम सडक पर जाए किसी बड़े के संग देखे साफधानी से इधर उधर, फिर करे पार कोई भी सडक हयालों बे न हो न गुम मुबाइल और रेडियो को न सुनना तुम दोस्तों, सडक पार करने की नियमों के बारे में एक पोस्टर बनाए और अपने दोस्तों और परिवार को दिखाए बाइ बाइ दोस्तों, आपसे अब हम अगले वीडियो में मिलेंगे